हेलो एवरिवन कैसे हैं आप आज हम SCRT की तरफ से दी जाने वाली वीक थर्ड रीडिंग केमपेन इंगलिज की वर्क सीट नमबर 17 सॉल करेंगे जो की 5 फेबरी 2022 की है बच्चो ये वर्क सीट क्लास वन स्टूडेंट्स के लिए है वर्क सीट की थीम है फन विद पोयम्स चलिए वर्क सीट सॉल करते हैं गुड मॉर्निंग चिल्डन होप यू ओल आर वैल एंड गुड गुड मॉर्निंग बच्चो आसा करते हैं आप सभी स्वस्त और अच्छे होंगे इन आर प्रीवेस वर्क सीट वी हैव लेंट हाव किट्टू रेसाइटेड अपोयम आज किट्टू ने एक पतंग बनाई है जिसमें सभी रंग है जैसे कि इंद्रधनुस में होते हैं इट इस फुल आफ कालर्स एंड हैज लोंग टेल वह रंगों से भरपूर है और उसकी एक लंबी पूंच है लेट उस रीड किट्टू जो रेंबो काइट स्टोरी टुड किट्टू है रेंबो कलर्ड काइट किट्टू के पास इंद्रधनुस के रंगों वाली पतंग है वन डे एक दिन दे विंड वास ब्लॉइंग हवा चल रही थी एंड किट्टू वेंट टू बालकनी ओफ इस हावस अलोंग विद इस फादर तो फ्लाइट काइट और किट् वें पतंग उड़ा कर बहुत खुश था बट सड़नली दा काइट गट स्ट्रक इन ट्री इन फ्रेंट ओफ इस हावस परंतु अचानक उसके घर के सामने जो पेड था उसमें उसकी पतंग अटक गई किट्टू बिकेम वेरी सैड किट्टू बहुत दुखी हो गया he tried to pull the string in order to untangle the kite उसने धागा खीचने की कोशिश की ताकि पतंग पेड से निकल आए the kite did not move परंतु kite बिल्कुल भी नहीं ली किट्टू started crying किट्टू रोने लगा किट्टू's father got an idea किट्टू के पापा को एक idea आया किट्टू's father went near the tree and helped him pull the string slowly किट्टू के पापा पेड के पास गए और उसकी मदद की पतंग के धागे को धीरे से खीचने में the kite was untangled and किट्टू was happy to see his kite flying again over the trees and over the houses पतंग अब untangled सुलज चुकी थी पेड से निकल चुकी थी अब किट्टू अपनी पतंग को देखकर खुश था क्योंकि वह घरों के ऊपर पेडों के ऊपर उड रही थी किट्टू went back to home happily और किट्टू वापस अपने घर खुशी खुशी आ गया तो बच्चों कैसी लगी कहानी आपको चलिए कहानी पढ़ने के बाद अब कुछ कहानी से संबंदित questions करते हैं question 1 let us read and learn the name of the colors in kittu's kite a rainbow colored kite आओ रंगों के बारे में सीखें जो किट्टू की पतंगे थे कौन से rainbow colored आओ किट्टू की पतंग में दिये गए एक रंगों के नाम सीखें rainbow colored kite जो उसकी इंड़धन उसके रंगों वाली पतंग थी उसके रंगों के नाम यहां सीखते हैं बच्चों इसका सीधा सा एक formula होता है विब ग्योर वी से वाइलेट आई से इंड़िगो बी से ब्लू जी से ग्रीन वाई से येलो ओ से और और आर से जैड तो यहां पर color दिये गए हैं और उनके नाम भी लिखे हुए हैं second करते हैं I am sure you must be excited to draw a kite in your notebook मुझे विश्वास है कि आप सभी बहुत excited हो रहे होंगे अपनी notebook में पतंग का चित्र बनाने के लिए write a poem on a kite and share it with your teacher also आपको एक पतंग बनानी हैं और उसके ओपर एक poem लिखनी हैं और अपने teacher के साथ उसे share करना है तो बच्चो आप एक पतंग ड्रो करेंगे kite ड्रो करेंगे उसमें color करेंगे और उसके ऊपर एक कवीता poem लिखेंगे और उसे आप सुनाएंगे record करेंगे और अपने teacher को भेजेंगे आपकी स्वीधा के लिए मैंने यहां पर एक kite बनाई है उस पर मैंने poem इस प्रकार लिखी है flip flap flip flap rises my kite up and up up and up in the sky flip flap flip flap goes my kite sometimes to my left sometimes to my right तो यहां मैंने kite के ऊपर एक छोटी सी poem लिख दी है आप भी इसी प्रकार poem लिखेंगे और अपने teacher को सुनाएंगे तो बच्चों यह worksheet यह complete होती है अगर यह video आपको अच्छी लगी तो इसे like and share जरूर करें अन्य विश्यों पर बने हमारे latest videos को देखने के लिए channel को subscribe करना ना भूलें और देखते रहे हमारा channel knowledge kingdom थैंक यू झाँ झाँ